हैं आप सब लोग? Welcome to my channel education with Gaurav. मेरे इस चैनल पे एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों, और uttarakhand gk में आपका स्वागत है। ये जो आज का लेक्चर होगा, ये हमने अभी तक उत्तराखंड के अंदर जो है अंग्रेज जो शासन है उसके अंतर्गत जो कमिश्नर्स जो भी आए थे कुमाऊं के अंदर, वो सब डिस्कस किए थे। तो फ्रेंड्स आज हम उससे आगे जो है डिस्कस करने वाले हैं। आज की वीडियो के अंदर जो है हम देखने वाले हैं कि किस प्रकार से जो है उत्तराखंड में जो राष्ट्रीय आंदोलन हुए वो किस प्रकार हुए, और साथ के साथ जो राज्य गठन है उसका क्या आंदोलन रहा है। ठीक है, तो हम पूरे वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिए और हम सारी चीज़ें समझते हुए चलेंगे। तो चलते हैं फ्रेंड्स, और अगर आप लोगों को उत्तराखंड के नोट्स चाहिए होंगे तो आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। तो हमने जो है वो काफ़ी जो है चीज़ें डिस्कस कर ली थी। तो फ्रेंड्स आज जो है हम डिस्कस करने वाले हैं राष्ट्रीय आंदोलन तथा उसमें उत्तराखंड की क्या भूमिकाएँ रही है, और शुरुआत हम करेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप सब जानते हैं कि अंग्रेज़ों का शासन अठारह सौ पंद्रह तक यहाँ पर जो गोरखे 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 उनका शासन काफ़ी अत्याचारपूर्ण रहा। मैंने बताया था कि उनके शासन को एक गोरखानी के नाम से जाना जाता है, काफ़ी अत्याचार भरा शासन रहा। तो उसके बाद जब ब्रिटिश शासन यहाँ पर आया तो उसके अपेक्षा जो है यहाँ के लोगों को वो शासन जो है वो अपेक्षाकृत ठीक लगा, क्योंकि वहाँ पर जो अंग्रेज़ थे उनको उनके लिए जो है यहाँ पर उनकी सुटेबल परिस्थितियाँ थी, तो इस वजह से उन्होंने उत्तराखंड के लोगों के ऊपर ज़्यादा टैक्स भी नहीं लगाया, और उनके खुद के परिवार जो है वो यहाँ के पर्यटक स्थलों के में रहते थे, जैसे कि मसूरी हो गया, नैनीताल, इन ऐसी जगहों पर। तो इस वजह से उत्तराखंड के लोगों के प्रति जो है उतना ज़्यादा उनका जो है टैक्स वगैरह इनकी नहीं थे, तो लोग जो है ज़्यादा परेशान इनसे नहीं थे। इस कारण से जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति या जो राष्ट्रीय आंदोलन है उसमें ज़्यादा योगदान जो है उत्तराखंड का नहीं दिखाई देता है, लेकिन थोड़ा बहुत है का जो घटनाएँ हुई हैं उसको हम देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि गढ़वाल में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। तो जिस समय पर जो है संपूर्ण भारत या उत्तरी जो भारत है मध्य भारत में अठारह सौ सत्तावन का विरोध विद्रोह चल रहा था, उस समय जो है वो गढ़वाल में डिप्टी कमिश्नर थे बैकेट। ओके, तो उन्होंने जो है वो गढ़वाल में शांति व्यवस्था रखने के लिए सबसे पहले क्या किया, उन्होंने ऐसे सारे रास्तों को बंद कर दिया जो ब्रिटिश गढ़वाल से मैदानी क्षेत्रों से मिलते थे, यानी कि प्लेन्स, क्योंकि जब लोगों के साथ संचार ही नहीं हो पाएगा तो आंदोलन भी कहाँ से होगा, है ना। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, रास्ते को ही बंद कर दिया, ब्लॉक कर दिया, और जो भी संपर्क मार्ग थे उनको बंद करवा दिया। ठीक है, चलते हैं आगे। वॉल्टन जो है उनके अनुसार कुछ क्रांतिकारियों को श्रीनगर में क्रांति शुरू करने का प्रयास किया, यानी कि कुछ क्रांतिकारी ऐसे थे जिन्होंने ट्राई किया कि यहाँ पर कुछ मूवमेंट करा जाए, लेकिन कुमाऊं का कमिश्नर जो है हेनरी रैमजी तत्कालीन जो कमिश्नर थे, उन्होंने अल्मोड़ा से एक ब्रिटिश सेना जो है वो श्रीनगर भेज दी और उस आंदोलन को दबा दिया या कुचल दिया। ठीक है, फिर जो है गढ़वाल में जो है पदम सिंह जो नेगी हैं और शिवराम सिंह नेगी, इनके नाम, इन नाम के जो गढ़वाली जो थोकदार थे, उन्होंने अंग्रेजों की ओर से कोटद्वार भाबर वाले क्षेत्र में रक्षा की थी, जिसके बदले दोनों को कुछ गांवों की जमींदारी प्रदान की गई थी। तो फ्रेंड्स, जो गढ़वाल का राजा था वो पूरी तरीके से क्या था, अंग्रेजों के प्रति स्वामी भक्त था। साथ के साथ जो गढ़वाल के कई छोटे मोटे इस प्रकार के जमींदार थे वो भी क्या थे, अंग्रेजों के स्वामी भक्त हुआ करते थे, इसलिए उन्होंने उनकी पूरी सहायता की थी। ओके, नेक्स्ट है कुमाऊं में क्या आंदोलन का प्रभाव रहा। कुमाऊं में जो है अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी वहाँ पर कमिश्नर, अभी हमने बात की कौन था, हेनरी रैमजे। तो हेनरी रैमजे ने जो है वो क्या किया, क्रांति के प्रभाव में कुमाऊं में पहले ही क्या किया, मार्शल लॉ यानी कि आर्मी का लॉ लागू कर दिया, जिस कारण से कुमाऊं में क्रांति का कुछ भी खास प्रभाव नहीं पड़ पाया। जिन लोगों ने क्रांति के करने की कोशिश की उन लोगों को क्या किया गया, नैनीताल में एक गदेरा था वहाँ पर जाके फांसी दे दी गई। तो इस वजह से, इस वजह से आज भी उस गदेरे को फांसी का गदेरा कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है इस प्रकार के दमन, दमनात्मक कार्रवाई की गई। नेक्स्ट, अब उत्तराखंड में जो है सबसे जो है प्रमुख जो नाम अगर आता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय तो वो आता है कालू मेहरा। ठीक है ना, जिन्होंने जो अवध के नवाब थे उस टाइम पर उनका नाम था वाजिद अली शाह। तो वाजिद अली जो शाह है उसके साथ मिलकर एक संगठन तैयार किया था जिसका नाम था क्रांतिवीर। तो क्रांतिवीर नामक संगठन इन्होंने बनाया और उसकी सहायता से जो इन्होंने कुछ आंदोलन करने की कोशिश की थी, लेकिन इनके आंदोलन को भी कुचल दिया गया। लेकिन इन्हें क्या हो प्राप्त है, उत्तराखंड का जो है पहला स्वतंत्रता सेनानी कहा जाता है। फर्स्ट जो है वो आपका फ्रीडम फाइटर ऑफ उत्तराखंड क्या कौन है, कालू मेहरा। इसके बारे में कई बार जो है वो एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है टिहरी में प्रभाव। अब टिहरी में क्या प्रभाव था भाई, जो टिहरी नरेश सुदर्शन शाह था वो तो अंग्रेजों के प्रति क्या था, पूरी तरीके से स्वामी भक्त था। उसने ब्रिटिशर्स की जो है वो पूरी तरीके से सहायता की थी, इस वजह से जो है गढ़वाल क्षेत्र में क्रांति का प्रभाव ना के बराबर था। ओके, नेक्स्ट है राज्य में जो है शिक्षा व्यवस्था, शिक्षा, संचार और यातायात के जो साधन थे उनकी बहुत ज़्यादा कमी थी, तो इस कारण से जो है क्रांति का प्रभाव नहीं पड़, नहीं था उतना, है ना। लेकिन धीरे धीरे जब संचार व्यवस्थाएं जो है वो चलने लग गई तो उससे क्या हुआ, फिर जो है लोगों के बीच में एक पॉलिटिकल जो अवेयरनेस या राजनीतिक जो जागरूकता है वो उत्पन्न हुई और उसके कारण, उसका कारण क्या था, कई प्रकार के पत्र पत्रिकाओं का संचालन। तो जिसमें कि सबसे पहले जो है अठारह सौ जो है सड़सठ के अंदर फ्रेंड्स, अठारह सौ जो सड़सठ है उस टाइम पर जो है सबसे पहली जो पत्र है वो कौन सा छपा था उत्तराखंड में, वो था समय विनोद, है ना। तो उसका नाम आपको याद रखना है। उसके बाद 1870 में अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना हुई। तो डिबेटिंग क्लब में क्या किया जाता, विभिन्न मुद्दों पर डिबेट्स किए जाते थे और इसकी स्थापना किसने की, बुद्धि बल्लभ पंत जो है उनके प्रयासों से इसकी स्थापना की गई थी। ओके, फिर फाइनली 1871 में जो है वो अल्मोड़ा से ही डिबेटिंग क्लब से अल्मोड़ा अखबार जो है उसका प्रकाशन शुरू किया गया, जिसके प्रथम संपादक बुल्ली बुद्धि बल्लभ पंत जी थे। ठीक है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। फिर अठारह सौ बयासी से अठारह सौ चौरासी के मध्य जो है वो रेल भी यहाँ पहुँच गई, यानी कि जो बरेली से काठगोदाम है वहाँ तक जो है रेलवे जो लाइन है उसका निर्माण हो गया।
उसके अलावा अठारह सौ बयासी के अंदर जो है वो काठगोदाम को नैनीताल से सड़क मार्ग से जोड़ दिया गया, ठीक है। तो कोट काठगोदाम से लेकर नैनीताल तक जो है सड़क भी बना दी गई। और साथ के साथ आप जानते हैं कि 1900 आते आते जो है वो जो देहरादून जो है रेलवे स्टेशन है उसका भी निर्माण कर दिया गया। तो इस प्रकार से ये चीज़ें आगे बढ़ रही थी। अठारह सौ तिरासी में जो है अल्मोड़ा में जो है इल्बर्ट जो बिल है उसके समर्थन में एक बैठक आयोजित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता बुल्ली बुद्धि बल्लभ पंत ने दी के द्वारा की गई थी। ओके, नेक्स्ट है अठारह सौ पचासी में आप सब जानते हैं देश में जो है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, है ना। और उसके शुरुआती अधिवेशन में तो उत्तराखंड से कोई भी व्यक्ति नहीं गया था, लेकिन उसके अगले ही साल जब अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था तो वहां पर उत्तराखंड से इसमें भाग लेने वाले कौन थे? ज्वालादत्त जोशी जी, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है कि अठारह सौ छियासी के अधिवेशन में कौन किसने भाग लिया था, तो ज्वालादत्त जोशी जी ने भाग लिया था। ओके, चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारे पास फ्रेंड्स 1901 में देहरादून में जो तारादत्त गैरोला है उनके द्वारा गढ़वाल यूनियन और गढ़वाल हितकारिणी जो सभा है उनका गठन किया गया। फिर 1902 के अंदर गढ़वाल समाचार पत्र जिसमें कि उठो गढ़वाली नाम की एक कविता जो है वो प्रकाशित की गई, जो कि किसकी थी? सत्यप्रकाश रतूड़ी जी की थी। तो इस कविता के माध्यम से गढ़वाल में जो है लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया गया अपने अधिकारों के प्रति। ओके, तो गढ़वाल समाज समाचार पत्र का प्रकाशन कब हुआ? 1902। फिर 1930 में जो है गोविंद बल्लभ पंत जो है उनको उनके प्रयासों से हैप्पी क्लब की स्थापना हुई। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है, हैप्पी क्लब की स्थापना किसने की? गोविंद बल्लभ पंत जी ने। ओके, फिर 1907 में जो है वो धनीराम जो वर्मा है उनके द्वारा कोटद्वार में गोरक्षणी जो सभा है उनके द्वारा उनका गठन किया गया। 1907 में ही गढ़वाल भ्रातृ मंडल की स्थापना मथुरा प्रसाद नैथानी के द्वारा लखनऊ में की गई थी। ठीक है, फिर आगे चल के फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट जो घटना हो जाती है वो होती है 1912 में जो है वो अल्मोड़ा कांग्रेस का गठन। तो अल्मोड़ा कांग्रेस का जो गठन है वो किस किस के द्वारा किया गया था? तो फ्रेंड्स अल्मोड़ा जो कांग्रेस है उस उनके गठन के टाइम पे यहाँ पर जो है वो दो तीन प्रमुख नाम इनके अंतर्गत आते हैं, जिनमें है आपके बद्रीनाथ पांडे, बद्रीदत्त जोशी हो गया, ज्वालादत्त जोशी हो गया, इनका जो है नाम प्रमुख रूप से लिया जाता है। ठीक है, फिर 1913 में जो स्वामी सत्यदेव के द्वारा अल्मोड़ा में शुद्ध साहित्य समिति का गठन किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है फ्रेंड्स 1914, 1914 में विक्टर मोहन जोशी, बद्रीनाथ पांडे और चिरंजीव लाल जो हैं उनकी सहायता से जो है अल्मोड़ा में होम रूल की स्थापना की गई थी। तो आपको पता है कि पूरे देश में होम रूल जो लीग है उसका शुरुआत जो है 1916 में हालांकि हुई थी, लेकिन यहाँ पर 1914 के अंदर ही इन्होंने होम रूल यानी कि घर का शासन इस प्रकार की एक लीग स्थापना की गई थी। और देश में जो है वो दो प्रकार की लीग जो है चलती थी, एक तो थी आपकी तिलक की लीग, दूसरी थी एनी बेसेंट की लीग। तो उत्तराखंड की जो लीग थी फ्रेंड उसके जो संबंध था वो एनी बेसेंट की लीग से था। ठीक है, चलते हैं आगे। फिर है नेक्स्ट 1916, 1916 के अंदर जो है वो 30 सितंबर 1916 को कुमाऊं परिषद का गठन हुआ। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट घटना है, कुमाऊं परिषद का गठन, जिसका कि पहला अधिवेशन 1916 में अल्मोड़ा में ही हुआ और इसकी अध्यक्षता जो है वो किसने की, नारायण दत्त हिब्रवाल जी ने की थी। फिर उसके बाद कुमाऊं परिषद का जो पहला अधिवेशन है वो 1917 में जयदत्त जोशी की अध्यक्षता में अल्मोड़ा में हुआ था, ठीक है। तो ये तो अल्मोड़ा के अंदर जो है उनकी बैठक हुई थी पहली 1916 में, लेकिन अधिवेशन जो है वो 1917 में हुआ, जिसकी अध्यक्षता की जयदत्त जोशी ने, ठीक है। फिर कुमाऊं का जो ये परिषद है उसका एकमात्र अधिवेशन जो गढ़वाल में हुआ था वो है कहाँ पर हुआ था, गढ़वाल के कोटद्वार में हुआ था 1919 में, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और वहां पर जो अध्यक्षता की थी बद्रीदत्त जोशी जी ने, ठीक है। चलते हैं आगे। फिर नेक्स्ट है कुमाऊं परिषद का अंतिम अधिवेशन उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ, क्योंकि इसके बाद जो है अल्मोड़ा जो कांग्रेस है उसमें इसका विलय हो चुका था। तो 1926 में अंतिम जो है इसका अधिवेशन हुआ, जो कि बैरिस्टर मुकुंदी लाल जो है उनकी अध्यक्षता में कहाँ पर हुआ, गनिया थौली रानीखेत के अंदर हुआ था, ठीक है। फिर फ्रेंड्स 1919 में महत्वपूर्ण घटना हो जाती है, यहाँ पर जो है श्रीनगर में भी अब बैरिस्टर जो मुकुंदी लाल हैं और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी वो गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना कर देते हैं, ठीक है। फिर 1919 में अल्मोड़ा कांग्रेस के सम्मेलन में भी इन दोनों नेताओं ने भाग लिया था। तो अमृतसर में एक कांग्रेस का सम्मेलन हुआ, वहां पर इन दोनों नेताओं ने भाग लिया था, ठीक है। नेक्स्ट है 1920 में फाइनली जो है हम जानते हैं कि देश के अंदर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाया था और यहाँ पर जो है सभी लोग क्या कर रहे थे, विदेशी सामानों का बहिष्कार कर रहे थे और भी जो है कई प्रकार के जो है वो असहयोग यानी जन सरकार को असहयोग वाले काम कर रहे थे। तो उसमें जो है उत्तराखंड में क्या प्रमुख घटना हुई, कुली बेगार प्रथा की समाप्ति। और वहां पर जो है इस आंदोलन का नेतृत्व किया किसने, हरगोविंद पंत ने। इन्होंने क्या किया कि भाई हम जो है सरकार का आप किसी भी प्रकार के सहयोग नहीं करेंगे। तो बद्रीनाथ जो पांडे हैं, हरगोविंद पंत जी हैं, विक्टर मोहन जोशी हैं, चिरंजी लाल जी हैं, इन्होंने तेरह चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस के अंदर जो है बागेश्वर में जो सरयू नदी है उसके तट पर जो कुली बेगार के रजिस्टर थे उनको बहा दिया नदी के अंदर, ठीक है ना। और उस दिन से प्रण लिया कि आज से हम कोई कुली बेगार नहीं देंगे, क्योंकि जो ये रजिस्टर होते थे इनके अंदर हिसाब किताब रखा जाता था कि जब शाही जो परिवार है उनकी जो यात्राएं होगी तो उसमें जो है कौन कितना बोझा ढोएगा, किस गांव से कौन रहेगा, ये सब इसके अंदर लिखा लेखा जोखा होता था, ठीक है। नेक्स्ट है कुली जो बेगार है उसकी समाप्ति संबंधी की गढ़वाल की जो महत्वपूर्ण सभा है, मतलब जो कुली बेगार आंदोलन है वहां पर जो उसकी रणनीति जो है गढ़वाल के अंदर भी बनी थी, जो है 30 जनवरी 1921 को, ठीक है ना। कहाँ पर, चम चमड़िया खाल पौड़ी में, और वहां पर जो है इसकी अध्यक्षता बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने की थी, ठीक है। फिर फ्रेंड्स फाइनली जो मैंने अभी बात की थी कि 1926 में जो है वो कुमाऊं जो परिषद है उसका अल्मोड़ा कांग्रेस में विलय हो जाता है, ठीक है। फिर 1928 के अंदर कुमाऊं जो क्षेत्र है उसमें फैली हुई नायक जो प्रथा है उसको समाप्त करने के लिए 1928 में नायक सुधार कानून उसको पारित किया गया था। फिर फाइनली 1930 के अंदर जो है हम जानते हैं कि देश के अंदर क्या चला, सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो पूरे देश के अंदर गांधी जी ने जो है लोगों को विनम्र पूर्वक जो है वो अवज्ञा करने का क्या दिया, एक तरह से आह्वान किया। और उसकी शुरुआत उन्होंने किससे की थी, दांडी मार्च से, ठीक है ना। तो दांडी मार्च में जो है आप सब जानते हैं कि गांधी जी ने अपने अठहत्तर जो अनुयायी जो है वो पूरे देश से जो है वो चुने थे, ठीक है। तो अठहत्तर जो अनुयायी थे उसमें देश में उत्तराखंड से कितने थे, तीन। तो तीन नाम आते हैं, ज्योतिराम कांडपाल जी, भैरव दत्त जोशी और खड़क सिंह बहादुर। तो ये तीन लोग जो हैं उत्तराखंड से चुने गए थे, किसके लिए, आपके दांडी मार्च के लिए, ठीक है। फिर है आपके न-, 1930 में ही पौड़ी में जो है वो दुगड्डा में पहला राजनीतिक सम्मेलन होता है। तो ये जो है इसलिए जो है अंग्रेज जो है उन्होंने ग-, र-, अंग्रेजों ने दुगड्डा को राजनीतिक का क्रीड़ा स्थल कहा था, क्योंकि जो है इस टाइम पर जो रा-, national movement था उस टाइम पर जो है वो गढ़वाल के अंदर दुगड्डा में बहुत ज़्यादा जो है वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ होती थी, ठीक है। तो 1930 में यहाँ पर गढ़-, उम, पहला जो है राजनीतिक सम्मेलन हुआ था, ठीक है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, अब 23 अप्रैल 1930 को जो एक महत्वपूर्ण घटना हुई जिसको हम क्या कहते हैं, पेशावर कांड के नाम से जानते हैं। तो जहाँ पर क्या होता है क्योंकि जो चंद्र सिंह गढ़वाली जी हैं उन्होंने क्या कहा कि हम जो है मैं निहत्थे जो अफगान सैनिक हैं उन पर क्या नहीं चलाऊंगा, गोली नहीं चलाऊंगा। तो इस कारण से जो है उन पर मुकदमा दर्ज किया गया। तो उनकी पैरवी किसने थी, मेरे म-, बैरिस्टर जो मुकुंदी लाल जी हैं उनको, उन्होंने जो है इनकी पैरवी की थी, ठीक है ना, इनका मुकदमा लड़ा था एक तरह से, ठीक है। और अधिकारी कौन था जिसने ये आदेश दिया था, कैप्टन रिकेट, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो, अ, गढ़, वीरचंद सिंह गढ़वाली जो है उनके, म, जो चंद्र सिंह है उनसे काफ़ी प्रभावित हुए थे। कौन, मोतीलाल जी, मोतीलाल नेहरू, जो कि जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे। तो उन्होंने क्या किया फिर कि 23 अप्रैल जो है उसको कहा कि ये गढ़वाल दिवस के रूप में हम क्या इसको मनाएंगे, समझ गए। तो 23 अप्रैल को गढ़वाल दिवस के रूप में मनाने की बात किसने की थी, मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। और गांधी जी ने जो है वो वीरचंद सिंह को जो है वो गढ़वाली की उपाधि दी थी, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, अब उन, अ, 1940 में जो है वो व्यक्तिगत सत्या-, सत्याग्रह। तो उससे पहले जो है, अ, इम्पोर्टेंट एक और घटना होती है जिसके बारे में मैं यहाँ पर लिखना भूल गया हूँ। तो फ्रेंड्स वो घटना थी आपकी कौन सी, टिहरी में जो है वो टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना जो, जो किसके द्वारा की गई थी, श्रीदेव सुमन जी के द्वारा। कब की गई थी, 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को। तो ये डेट भी आपको याद रखनी है, 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को क्या किया गया, श्रीदेव सुमन जी हैं उन्होंने आपके टिहरी राज्य प्रजामंडल नामक संगठन की घोषणा, घोषणा की थी। एक्चुअली में हुआ क्या था कि, उम, जो है वो 1937 में पूरे देश के अंदर जो है वो प्रांतीय सरकारें बनी, उत्तर प्रदेश में भी जो सरकार बनी, अ, प्रांतीय, तो वहाँ पर जो है अब चूंकि जो है बाकी का जो उत्तराखंड था वो क्या था, किसका भाग था, वो संयुक्त प्रदेश उत्तर प्रदेश का भाग था। तो वहाँ पर थोड़ा बहुत रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है बनने से जनता को थोड़ा राहत महसूस हो रही थी। लेकिन वहीं जो है वो टिहरी के अंदर जो है वो दमनकारी शासन जारी था, जो है तरह तरह के जो है टैक्स जो है जनता के ऊपर लगाए जा रहे थे। तो इस वजह से जो है वो जनता के बीच में आक्रोश बढ़ रहा था। और उसका नेतृत्व किया किसने, श्रीदेव सुमन ने, जिन्होंने क्या किया, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना देहरादून के अंदर की। और उनकी प्रमुख मांग क्या थी कि भाई जो टिहरी है उसके अंदर एक उत्तरदायी शासन यानी रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का निर्माण किया जाए, ठीक है ना। तो ये उनकी प्रमुख मांग थी। ओके, चलते हैं आगे।
नेक्स्ट है, अब 1940 में जो है फाइनली गांधी जो है उन्होंने क्या किया, महात्मा गांधी आप जानते हैं कि वो उन्होंने तय किया था कि अब हम क्या नहीं करेंगे, एक बड़ा आंदोलन न करके बल्कि व्यक्तिगत रूप से सत्याग्रह करेंगे, जिसमें कि बारी बारी से जो है वो हर एक व्यक्ति जो है वो सत्याग्रह पे बैठेगा, फिर जब वो गिरफ्तार हो जाएगा फिर दूसरा बैठेगा, फिर जब वो गिरफ्तार हो जाएगा फिर तीसरा बैठेगा, इस तरीके से जो है ये आंदोलन चलता था, ठीक है। तो यहाँ पर जो गांधी जी हैं उन्होंने जब ये इस प्रकार का आंदोलन चलाया तो उत्तराखंड से भी यहाँ पर इन्होंने किसको चुना था, जगमोहन सिंह जो नेगी हैं उनको एक सत्याग्रही के रूप में चुना था, ठीक है। तो उन्होंने कहा था कि यहाँ से ये चुने गए, और लेकिन इसको बाद में इन्होंने इस आंदोलन से उत्तराखंड को रोक दिया। उसका कारण क्या था, क्योंकि यहाँ पर जो डोला पालकी आंदोलन था उसमें जो है वो आपके जो दलित थे, निम्न वर्ग के लोग थे, उनके साथ जो है वो भेदभाव हो रहा था, जिसमें कि उनको मतलब डोला या डोले में चढ़ने की जो है वो इजाज़त नहीं होती थी, जो शिल्पकार वर्ग होता था, ओके। तो इससे गांधी जी बहुत ज़्यादा व्यथित थे। आप जानते हैं कि वो लोग गांधी जी जो है वो क्या करते थे, जातिगत सद्भाव में बिलीव करते थे। वो लोगों के बीच में इस प्रकार के जो दलितों के और सवर्ण हिंदुओं के बीच में जो भेदभाव था उसको समाप्त करना चाहते थे, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर नेक्स्ट है हमारे पास 1942। 1942 में आप जानते हैं पूरे देश में कौन सा आंदोलन चल रहा था, भारत छोड़ो आंदोलन। तो भारत छोड़ो आंदोलन में जो है तरह तरह की घटनाएं हो रही थी। उत्तराखंड के अंदर भी जो है वो लोग जो है छोटी मोटी जो है जनसभाएं कर रहे थे, तो वहाँ पर जो है पुलिस उनका दमन कर रही थी। तो इसमें सबसे पहली जो घटनाएं होती हैं वो देघाट की घटना होती है, जहाँ पर पुलिस जो है वो प्रदर्शन, देघाट जो है उस क्षेत्र में जो है प्रदर्शन प्रदर्शनकारियों पर जो है वो गोलियां चलाती हैं। उसके बाद जो प्रमुख घटना होती है वो 5 सितंबर 1942 को होती है, कुमाऊं का सल्ट जो क्षेत्र है उस क्षेत्र में, जहाँ पर अंग्रेज जो अधिकारी था जॉनसन, उसने क्या किया, जो निहत्थे आंदोलनकारी थे जो प्रदर्शन कर रहे थे जो है उन पर जो है वो गोलियां चलवा दी थी, ठीक है। तो काफ़ी लोग इसमें मारे गए थे। तो इस कारण जो बद्रीनाथ बद्रीदत्त पांडे हैं उनकी भी इसमें जो है वो वो इसमें शहीद हो चुके थे। तो फ्रेंड्स इसी कारण से जो है यहाँ पर गांधी जी ने इसको क्या कहा है, दूसरा बारदोली कहा है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है, गांधी जी ने दूसरा बारदोली किसको कहा है, सल्ट क्षेत्र को, क्योंकि वहां पर जो है इस प्रकार की घटना हुई थी। फिर जो है फाइनली जो है गढ़वाल में जो है गढ़वाल में भी इस प्रकार की एक घटना हुई थी। कहाँ पर, गुजड़ू जो क्षेत्र पौड़ी है वहां पर इस प्रकार की घटना हुई थी। तो इस कारण से इसे गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी कुछ इंपॉर्टेंट घटनाएं उत्तराखंड आंदोलन के संबंध में। अब हम इससे आगे ये देखने वाले हैं कि आ, इसमें एक और चीज़ छूट गई है कि जो श्रीदेव सुमन जी हैं उन्होंने क्या किया था, टिहरी राज्य प्रजामंडल के लिए आंदोलन किया था। चौरासी दिन की उन्होंने एक एक भूख हड़ताल की थी जब उनको जेल में डाला गया, और फाइनली चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद उनकी जो मृत्यु हो गई वो हुई 25 जुलाई 1944। तो ये भी आपको याद रखना है, 25 जुलाई 1944 को श्रीदेव सुमन जी ने चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। ओके, तो इस प्रकार से फ्रेंड्स कुछ चीज़ें इसके अंदर हुई थी। और उसके बाद तो आप जानते हैं कि जो है उत्तराखंड जो है राज्य, जब ये एक साल बाद ही जो है उसने रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की घोषणा कर दी थी सुदर्शन शाह ने। लेकिन उसके एक साल बाद मैंने बताया था कि चूँकि सभी राज्यों का जो है वो देसी राज्यों का भारत संघ में विलय हो रहा था, तो उसी उसी के उसमें जो है वो टिहरी को भी विलय कर दिया गया और संयुक्त प्रांत का हिस्सा बना दिया गया था, ठीक है। तो इस तरीके से ये हुआ। अब उसके बाद जो है राज्य गठन के लिए जो है वो पूरे उत्तराखंड के अंदर आंदोलन चले थे, तो इसके ऊपर भी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो राज्य गठन के लिए क्या क्या आंदोलन चले, फिर राज्य गठन का भी एक अपना इतिहास है। तो हृदय सुमन जो है सबसे पहले हम जानते हैं कि 1938 के अंदर उन्होंने दिल्ली में गणदेश सेवा संघ की स्थापना की थी और इसी का नाम बाद में जो है क्या रख दिया गया, हिमालयन सेवा संघ रखा गया, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट घटना जो है वो पहली थी, ठीक है। अब जो है उन्नीस सौ पाँच छः मई 1938 को श्रीनगर में एक सम्मेलन आयोजित हुआ और जिस सम्मेलन की जो अध्यक्षता है वो प्रताप सिंह नेगी उन्होंने उनके द्वारा की गई थी। इस सम्मेलन में जो है वो आगमन हुआ चीफ गेस्ट के तौर पर कौन, पंडित नेहरू जी, यानी कि हमारे जो नेहरू जी थे, जो हमारे प्रथम प्रधानमंत्री हैं, उनका आगमन हुआ। तो उनके सामने जो है वहाँ पर ये मांग रखी गई कि भाई ये हमारा पहाड़ी क्षेत्र है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, एक अलग भौगोलिक या प्रशासनिक इकाई का निर्माण करना है ताकि यहाँ पर जो है डेवलपमेंट किया जा सके, ठीक है। तो समझ सकते हैं कि तभी से जो है उत्तराखंड अलग की मांग चल गई, चल उठी थी, क्योंकि उस टाइम पे आधा उत्तराखंड तो संयुक्त प्रांत का हिस्सा ऑलरेडी था ही, ठीक है ना। फिर जो है फाइनली उन्नीस सौ जो है छियालीस के अंदर जो है हल्द्वानी में एक सम्मेलन हुआ जहां पर बद्रीदत्त जो पांडे हैं उनके द्वारा एक अलग प्रशासनिक इकाई की मांग की गई और पंडित जो गोविंद बल्लभ पंत है उन्होंने इसे अस्वीकार कर दिया। तो उस टाइम पर ये मानी नहीं गई थी, ठीक है। फिर 1950 के अंदर जो है वो पर्वतीय जन समिति का गठन हुआ आज़ादी के बाद, ठीक है ना, जबकि संविधान निर्माण हो चुका था। फिर फ्रेंड्स उन्नीस सौ बावन में जो है वो सीपीआई यानी कि जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है उनके तत्कालीन महासचिव हुआ करते थे पूरण सिंह जोशी जी, तो पीसी जोशी के नाम से इनको जाना जाता है। इन्होंने उत्तरांचल राज्य की मांग को पहली बार एक प्रस्ताव के माध्यम से उठाया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ बावन के अंदर इन्होंने ये कहा कि इस प्रकार की मांग इन्होंने की थी और इन्होंने कहा इसका नाम उत्तरांचल रखा जाए, ठीक है। फिर उन्नीस सौ सत्तावन में जो है वो गढ़वाल के नरेश जो है, आप जानते हैं कि गढ़वाल के जो जो नरेश थे वो ही क्या बने, जब उत्तराखंड में फिर बाद में जो चुनाव हुए तो, तो वही यहीं से जो विधायक वगैरह जो है वो यही बने जो टिहरी के नरेश थे, तो उनका नाम था मानवेंद्र शाह। तो मानवेंद्र जो शाह हैं उन्होंने राजा आंदोलन की जो है वो शुरुआत की। उन्नीस सौ बासठ में जो है भारत चाइना जो युद्ध है उसके कारण इन्होंने अपना आंदोलन का स्थगन कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट है जो उन्नीस सौ सड़सठ है फ्रेंड्स, उसके अंदर जो है दया कृष्ण पांडे उसकी अध्यक्षता में पर्वतीय राज्य परिषद की गठन हुई। फिर 1970 में एक महत्वपूर्ण घटना हुई जो पीसी जोशी हैं, जो कि किसके थे आपके राष्ट्र कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा जो है उन्होंने इसका गठन कर दिया पीसी जोशी ने, ठीक है। तो पीसी जोशी का ये ये भी इंपॉर्टेंट घटना है, इसके बारे में पूछा जाता है कि कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किसके द्वारा किया गया, पीसी जोशी के द्वारा। फिर नेक्स्ट घट, इंपॉर्टेंट घटना है उन्नीस सौ बहत्तर में नैनीताल में कुमाऊं जो परिषद है, कुमाऊं काउंसिलिंग, उसकी स्थापना की गई। 1976 के अंदर जो है उत्तराखंड में युवा मोर्चा जो है उसका गठन किया गया, ठीक है। फिर 1978 में जो है वो युवाओं ने इस युवा मोर्चा के अंतर बैनर तले क्या किया, बद्रीनाथ से लेकर दिल्ली तक जो है वो पैदल मार्च किया, यानी उन्होंने एक तरह से विरोध प्रदर्शन किया या आप कह लीजिए एक शक्ति प्रदर्शन किया और इसके माध्यम से अपनी मांग को रखा कि हमें क्या करना है, सेपरेट उत्तराखंड चाहिए, ठीक है। फिर 1978 में ही उत्तराखंड जो राज्य परिषद है उसका गठन त्रिपन सिंह नेगी की अध्यक्षता में किया गया। तो ये उत्तरांचल राज्य परिषद है, इसका गठन किया गया त्रिपन सिंह नेगी की अध्यक्षता में 1978 में। तो 1978 में तो तीन प्रमुख घटनाएं हो गई, ठीक है ना, दो प्रमुख घटनाएं। पहला तो ये हो गया कि बद्रीनाथ तक से दिल्ली तक का मार्च और फिर उत्तरांचल राज्य परिषद का गठन। फिर 1979 के अंदर जो है वो 25 जुलाई को मसूरी में उत्तराखंड क्रांति दल जो है उसका गठन किया गया। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट घटना है राज्य आंदोलनकारी जो इतिहास के अंदर, जब यूकेडी की स्थापना हुई और उसके अध्यक्ष थे कौन, कुमाऊं विश्वविद्यालय के तत्कालीन कुलपति देवीदत्त पंत जी, ठीक है। तो उनको यहाँ पर बना दिया गया किसका, यूकेडी का अध्यक्ष, ठीक है। फिर उन्नीस सौ सतासी यानी 1987 में जो है वो बीजेपी जो है उसका अल्मोड़ा में एक सम्मेलन हुआ, वहां पर भी इस प्रकार की मांग को पुख्ता तरीके से रखा गया कि भाई हमें एक सेपरेट उत्तराखंड चाहिए। फिर उसका 1988 आते आते शोभन शोभन सिंह जो जीना थे उन्होंने उनके अध्यक्षता में उत्तरांचल उत्थान परिषद जो है उसका गठन किया गया और इसके माध्यम से उत्तराखंड की मांग उठाई गई, ठीक है। फिर 1990, 1990 यहाँ पर जो उत्तराखंड क्रांति दल यानी यूकेडी है उसके विधायक जो जसवंत सिंह बिष्ट हैं उन्होंने क्या किया, एक पृथक राज्य के एक प्रस्ताव को यूपी विधानसभा में प्रस्तुत किया, क्योंकि यूपी का पार्ट है तो वहीं की विधानसभा में पहले पारित होना था, ठीक है। तो वहां पर इस प्रकार का एक पृथक प्रस्ताव जो है 1990 में इन्होंने फाइनली पारित किया। और उन्नीस सौ बयानवे में जो है उत्तराखंड के क्रांति दल के ही जो है जो थे उन्होंने उन्होंने क्या किया कि गैरसैंण को एक गैरसैंण में एक सम्मेलन बुलाया। यहाँ पर उन्होंने तय, तय किया कि हम क्या करेंगे, उत्तराखंड हमें चाहिए और हमें वहाँ की राजधानी क्या चाहिए, गैरसैंण चाहिए। और गैरसैंण को उन्होंने बोला कि चंद्रनगर के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अस्थायी राजधानी उन्होंने इसको घोषित कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट है उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री, यहाँ पर जो है अब क्या होता है, उन्नीस सौ तिरानवे आता था, अब जो है उत्तराखंड जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे उनके ऊपर भी इस प्रकार का दबाव पड़ने लग गया था कि जब लगातार मांग हो रही, तो वहां पर जो मुलायम सिंह यादव हैं वो मुख्यमंत्री हुआ करते थे सपा के, तो उस टाइम पर उन्होंने अब फाइनली जो है इस पर विचार करने के लिए एक कमेटी बना दी जिसका नाम था रमाशंकर कौशिक कमेटी, जिसकी अध्यक्षता किस, किसने की, कौशिक कमेटी ने की थी, ठीक है। तो कौशिक समिति जो है उन्होंने इसकी बना दी, जो कि अध्यक्षता में किसकी थी, रमाशंकर कौशिक की। अब इस समिति ने फाइनली अपनी रिपोर्ट को 1994 में गवर्नमेंट को सौंप दिया। अब इस रिपोर्ट में अंदर बोला गया कि ऐसा किया जाए कि पार्ट आठ जो पहाड़ी जिले हैं उनको काटकर एक अलग से उत्तरांचल या उत्तराखंड बना दिया जाए, ठीक है।
फिर फाइनली जो है 1994 के अंदर 2 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को उत्तराखंड जो क्रांति दल है फ्रेंड्स, उसके द्वारा राज्य में आरक्षण संबंधी विषय में पौड़ी में एक आमरण अनशन शुरू किया जाता है, जहां पर पुलिस जो कार्य पुलिस प्रशासन है उसके द्वारा इनके ऊपर दमनात्मक कार्रवाई की गई थी, ठीक है। और इससे क्या हुआ, पूरे उत्तराखंड क्षेत्र में एक आक्रोश उत्पन्न हो जाता है। फिर आरक्षण की मांग को लेकर जगह जगह आंदोलन हो जाते हैं, क्योंकि आप जानते हैं उस दिनों जो है देश के अंदर भी जो है वो आरक्षण की राजनीति चल रही थी और आरक्षण के ऊपर बहुत ज़्यादा क्या था, आंदोलन हो रहे थे, ठीक है। फिर है नेक्स्ट उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर क्या हुआ, ठीक है, 1994। तो 1994 में जो है फ्रेंड्स 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा में जो है वो क्या होता है, खटीमा कांड, जिसके अंदर जो है वो आंदोलनकारियों के ऊपर जो है वो लाठीचार्ज या उनके ऊपर बल प्रयोग होता है। फिर 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मसूरी में भी इसी प्रकार का कांड होता है, जहां पर जो है वो पुलिस अधिकारी उमा शंकर त्रिपाठी और दो महिलाएं हंसा धनाई और बेलमती चौहान, ये सब शहीद हो जाते हैं। फिर उसके बाद फाइनली 15 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को बाटाघर कांड हुआ है मसूरी के अंदर, ठीक है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स उन 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे। अब जो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को उस जो ये घटनाएं हुई थी, पहले की घटनाएं कौन कौन सी, खटीमा कांड और ये मसूरी वगैरह कांड, तो इनके विरोध में जो है वो एक तरह से लोग प्रदर्शन कर रहे थे और वो उत्तर प्रदेश जाना चाहते थे, ठीक है ना। तो उनको जो है वो रोक लिया गया कहाँ पर, मुजफ्फरनगर जो है तिराहे पर, और वहाँ पर जो है इन पर गोलियां चलवा दी गई थी। तो इसी कांड को कहा जाता है मुजफ्फरनगर कांड या रामपुर तिराहा कांड, ठीक है। और फाइनली 10 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे को श्रीनगर में जो है फिर जो श्रीयंत्र टापू नामक स्थान है वहाँ पर जो है आंदोलनकारी प्रदर्शन कर रहे थे, उन पर जो है गोलियां चलाई गई, जिसमें कि यशोधर बेंजवाल और जो है राकेश रावत जो है वो शहीद हो गए, ठीक है। इस तरीके से जो है लगातार जो है वो आंदोलन जो है उत्तराखंड के लिए चलते रहे फ्रेंड्स। फिर जो है खैट पर्वत आंदोलन, इस इसको शुरू किया किसने, दिवाकर भट्ट, जो कि आज भी जो है वो जिंदा है, यूकेडी के नेता हैं उत्तराखंड क्रांति दल के। इन्होंने जो है इस आंदोलन के तहत जो है उन्नीस सौ छियानवे में खैट पर्वत जो टिहरी में है वहां पर आंदोलन आमरण अनशन जो है उसको शुरू किया था, ठीक है। फिर फ्रेंड्स 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को फाइनली जो है वो तत्कालीन हमारे प्रधानमंत्री जो हुआ करते थे एच डी देवगौड़ा, तो उन्होंने जो है लाल किले से घोषणा कर दी कि भाई मैं उत्तराखंड को क्या कर रहा हूँ, स्वतंत्र जो है उत्तराखंड राज्य की घोषणा करता हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार की घोषणा जो है वो एच डी देवगौड़ा ने कर दी। फिर जो है चार तीन चार साल तक ये मामला ठंडे बस्ते में लटका रहा और उन्नीस सौ फाइनली 2000 आते आते जो है वो जब एनडीए गवर्नमेंट आई तो उन्होंने इस सर, इस पर फैसला ले लिया। और उत्तर प्रदेश में भी उस समय बीजेपी की गवर्नमेंट थी, मुख्यमंत्री थे राजनाथ सिंह, ठीक है ना। फिर 1 अगस्त जो है 2000 को पृथक राज्य के का प्रस्ताव जो है वो लोकसभा में तथा 10 अगस्त को जो है राज्यसभा में पारित कर दिया गया, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है कि लोकसभा राज्यसभा में कब पारित किया गया। फाइनली जो है फ्रेंड्स 28 अगस्त 2000 यानी सन 2000 28 अगस्त को हमारे राष्ट्रपति थे के आर नारायण, उन्होंने इस प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दे दी। और राष्ट्रपति की जब मंजूरी बन जाती है तो तब क्या हो जाता है, फाइनली वो एक्ट पारित हो जाता है। तो उससे जो है 9 नवंबर उन 2000 को जो है फाइनली सत्ताईसवें राज्य के रूप में उत्तरांचल का गठन हो गया। फिर इस तरीके से 1 अप्रैल 2001 को जो है उत्तराखंड को विशेष राज्य यानी कि स्पेशल स्टेटस का दर्जा भी दे दिया गया, ठीक है ना। तो इसी वजह से आप जानते हैं जो भी ग्रांट वगैरह मिलती है तो उसमें उत्तराखंड को केवल ज़्यादातर जो स्कीम्स होती है उसमें कितना देना पड़ता है, टेन परसेंट रेशियो देना पड़ता है, नाइन्टी टेन का ही रेशियो रहता है। तो वो इसी वजह से क्योंकि उत्तराखंड को क्या है, स्पेशल स्टेटस हासिल है, ठीक है ना। फिर जो है नाम परिवर्तन संबंधी एक विधायक जो है वो विधेयक यानी कि एक्ट लाया गया, जिसमें जो है वो 2006 के अंदर इसको लाया गया, फिर लोकसभा में पारित हुआ, फिर राज्यसभा में पारित हुआ और फाइनली जो है 28 दिसंबर 2006 को हमारे तत्कालीन राष्ट्रपति थे माननीय अब्दुल कलाम जी, उन्होंने इसको मंजूरी दे दी और 1 जनवरी 2007 से इन्होंने नाम का बदल दिया, उत्तरा, उत्तरांचल से उत्तराखंड इसको कर दिया, ठीक है ना। अब क्यों किया ये पता नहीं मुझे, मुझे भी इस बारे में पता नहीं है। फिर है राज्य गठन के समय यूपी के जो मुख्यमंत्री वो राजनाथ सिंह थे, जो हमने बात की, और अल्मोड़ा में हुक्का जो क्लब है उसकी स्थापना चिरंजी लाल साहब के द्वारा की गई थी। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही है। तो ये हमने अभी आज तक पूरा जो है उत्तराखंड का जो है वो राज्य गठन से लेकर सब चीज़ जो है इतिहास जो है वो डिस्कस किया है। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा जितनी भी चीज़ें हमने बात की, ठीक है। अब इसके अंदर जो बाकी और चीज़ें हैं जैसे उत्तराखंड का भूगोल हो गया है, बाकी चीज़ें वो हम धीरे-धीरे डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अभी के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much, have a good day, thank you.